Welcome to the HTML. आज हम HTML में बैकग्राउंड कलर और बैकग्राउंड इमेज लगाना सीखेंगे। बैकग्राउंड कलर देने के लिए आप क्या करेंगे, बॉडी टैग में जाएंगे, यहाँ पर बॉडी टैग क्लोज करने से पहले स्पेस देंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे background colour, BG colour. BG means background colour is equal to comma start, double comma हम स्टार्ट करेंगे और क्लोज करेंगे। इन्हीं कोमास के बीच हम यहाँ पर कोई भी कलर देंगे जो भी हम अपनी स्क्रीन पर देना चाहते हैं बैकग्राउंड पर। यहाँ पर हम कलर दे चुके हैं रेड और इसका रिजल्ट देखने के लिए आप क्या करेंगे, पहले फाइल सेव करेंगे। फाइल सेव करने इसके लिए हम क्या करते हैं, फाइल मेन्यू पर जाते हैं। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन शो हो रहे हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन है सेव, आप सेव पर क्लिक करेंगे या फिर आप कंट्रोल के साथ एस प्रेस करेंगे तो इस तरह से आपकी फाइल सेव हो चुकी है। अब रिजल्ट देखने के लिए हम वेब पेज वाली विंडो पर जाएंगे, ऑल्ट के साथ टैब प्रेस करेंगे तो आपके पास ये विंडो ओपन हो चुकी है। यहाँ पर जो पहले वाला रिजल्ट है वो विजिबल हो रहा है। आप चेंजेस जो हैं हमने किए हैं उन्हें देखने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर रिफ्रेश बटन पर क्लिक करेंगे जो डबल एरोस के साथ आपके पास विजिबल है, या फिर आप क्या करेंगे F5 को प्रेस करेंगे। चलिए हम रिफ्रेश बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास जो आंसर है, हमने चेंजेस किए हैं अपनी फाइल में, वो हमें विजिबल हो चुके हैं। हमारा जो कलर है बैकग्राउंड का वो चेंज होकर रेड हो चुका है। चलिए हम ऑल्ट टैब करके अपनी नोटपैड विंडो पर जाते हैं। इस तरह से हम यहाँ पर बैकग्राउंड कलर देना सीख चुके हैं, तो हम यहाँ पर बैकग्राउंड इमेज देना सीखेंगे। बैकग्राउंड इमेज देने के लिए आप क्या करेंगे, पहले अपनी किसी भी इमेज का पाथ कॉपी करेंगे। जैसे हमने यहाँ पर डेस्कटॉप पर एक इमेज कॉपी की है, आप किसी भी लोकेशन पर अपनी इमेज को कॉपी कर सकते हैं और नोटपैड की विंडो पर उसका पाथ दे सकते हैं। यहाँ पर आप क्या करेंगे, उस विंडो पर अपनी इमेज पर राइट क्लिक करेंगे और उसकी यहाँ पर प्रॉपर्टीज को ओपन करेंगे। लास्ट ऑप्शन है हमारे पास प्रॉपर्टीज, इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है। जो फर्स्ट हमारे पास यहाँ पर फील्ड है वहाँ पर हमारी इमेज का नेम है image, type of file JPEG dot JPG इसकी एक्सटेंशन है। हम अपनी इमेज का पाथ कैसे देंगे, इमेज डॉट जेपीजी। तो यहाँ पर हमारे पास एक और फील्ड है लोकेशन, यहाँ से हम लोकेशन को कॉपी करेंगे और अपनी नोटपैड विंडो पर पेस्ट कर देंगे। चलिए हम यहाँ पर इसे कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी या फिर राइट क्लिक करके कॉपी करेंगे और अब हम इसे नोटपैड विंडो पर पेस्ट करेंगे। बैकग्राउंड लगाने के लिए आपके पास एक कीवर्ड है बैकग्राउंड। अब यहाँ पर लिखेंगे बॉडी टैग के बाद स्पेस देकर बैकग्राउंड।
Is equal to double comma start and close और इसके बीच में आप अपनी इमेज का पाथ देंगे। कंट्रोल वी करके या पेस्ट पर क्लिक करके आप अपनी इमेज का पाथ पेस्ट करेंगे और यहाँ पर एक स्लैश लगाएंगे और अपनी इमेज का नेम लिखेंगे इमेज डॉट जेपीजी। यहाँ पर आप अपनी इमेज का वही नेम लिखेंगे जिस नेम से आपने इमेज को सेव किया है। तो अब हम यहाँ पर पाथ दे चुके हैं। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अब हम अपनी फाइल को सेव करेंगे कंट्रोल एस से या फिर फाइल पर जाकर सेव बटन पर क्लिक करके। तो इस तरह से हमारी फाइल सेव जो सेव हो चुकी है। ऑल टैब करेंगे इसका रिजल्ट देखने के लिए। और अब हम यहाँ पर अपनी विंडो में एंटर कर चुके हैं वेब पेज में। यहाँ पर पहले वाला रिजल्ट विजिबल है। अपनी स्क्रीन को रिफ्रेश करेंगे रिफ्रेश बटन पर क्लिक करके, तो आप देखेंगे आपके पास यहाँ पर इमेज जो है वो आपके वेब पेज के बैकग्राउंड पर शो हो चुकी है। तो इस तरह से हम HTML में बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं और बैकग्राउंड इमेज को एंटर कर सकते हैं। Thank you.